हेलो फ्रेंट्स वेलेकुनों में यूट्यूब चैनल तिंक टेक्निकली रहा आज किस वरियां डिसकस करेंगे कि हम क्यों बेसिक में इन्पूल स्टेटमेंट का यूज कैसे करेंगे और जो हमने स्टेटमेंट्स इन्पूट की है उसका रिजर्ट कैसे शो करेंगे या यूज स्टाल करना है उस वीडियो का जो लिंक कैम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप इसको देखके वीडियो के इंस्टाल कर सकते हैं तो फिलाल मैं इस डॉल्पोफ को डबल क्लिक कर रहा हूं ढाफ्ट यहां पर देखें जब मैंने क् करने के लिए आप keyboard से alt और enter करेंगे जिससे कि यह fullscreen mode में आ जाएगा यहां पर आप लिखेंगे mount c programs enter किया उसके बाद यहां पर यह mount हो गया तैन उसके बाद हम यहां से drive change करेंगे तैन उसके बाद drive change करने के बाद हम यहां q basic वाले particular folder में जाएंगे q basic तैन उसके बाद हम यहां simple लिखेंगे q basic जब मैंने q basic लिखा तो यहां पर देखे q basic की window open होगी now अब यहां पर हम program type करेंगे सबसे पहले हमें program का नाम देना उसके लिए आप use करेंगे ram command ram into से आप remarks देना चाहते हैं तो मैं यहां message दे रहा हूं to print message तुप्रिंट message यह details यह simple आपका backend में work करेगा आपका show नहीं होगा जब आप program को execute करेंगे दन मैंने enter किया back screen को clear करने के लिए जो वहां student की tail show करना चाहता हूं सो सबसे पहले मैंने लिख लिख यहां पर name of the student then this one then inverted code close अब देखिए इसको store करने के लिए हम एक variable लेंगे जो मैं यहां variable ले रहा हूं name नेम से पहले आपको फिलाल यहां semicolon लगाना होगा that means कि आपकी statement यहां खतम होगी अब उसको store करने के लिए आपको एक variable लेना होगा जो मैं यहां पर ले रहा हूं name name के लिए n ले रहा हूं और साथ में आपको dollar symbol लगाना होगा यह क्या करेगा आपका backend में जो भी आपने input लिया उसको save कर देगा characters के लिए आपको dollar symbol लगाना पढ़ता है अगर आप numbers का use करें numeric values का use करें उसमें आपको dollar symbol की जुरूरत नहीं पढ़ती enter करेंगे again मैंने यहां पर लिखा input आप यहां पर marks of the student मतलब जिसका मैंने नाम एंटर किया उसके marks enter करूंगा तो यहां पर यह close कर दिया देन यहां पर इंवर्टेड कोर्स लोज सेमी कॉलम यहां पर आप कॉलम देना चाहिए तो दे सकते हैं अंदरवाई जब आप रन करेंगे तो यहां कोशन मार्क शो करेंगा यह आपको बता दूँगा जब हम इसको result को शो करेंगे देन आफ्र डैट यहां पर मैं माक्स के लिए जो विरेबल है एम यूज कर रहा हूं यहां जुरूरी नहीं है कि आपने यह बिल्कुल इसके साथ में लगाना है समी कॉलम थोड़ा स्पेस भी दे सकते हैं कि प्रॉलम नहीं है इसके बाद यहां पर मैंने एंटर किया अब प्रोग्राम के अंदर तब मुझे इनको डिस्प्ले कराना है उसके लिए हम प्रिंट स्टेट्मेंट यूज करेंगे प्रिंट के अंदर सबसे बहले मुझे शो करने है नेम जो स्टूडेंट का नाम है नेम शो किया इस बंदन समी कॉलम से मूपर जो मैंने इस में मैंने इनवर्ड़ कोर्स कि लोज किये नवर्ड़ कोमा कलोज किये और मांक स्कूर दिखी लिए थे यहां नॉल्लिया थो मैंने स्टूड नमबर के लिए मांक मांक से लिए एम लिय Colossering फैसिवान दिखना पड़ेगा उल्प क्लिर्णक्राइब एंड मैंने यहाँ इनपूर्णा का यूज किया प्रियुक्ट को एंड डिए अब इसको सेव करते हैं सेव करने के लिगा है या तो कि बूर्ण करेंगे फाइल में जाकर इसको करेंगे सेव तो मैं यहां प्रोडाम का नाम दे रहा हूं, input s.bass, बैस हमारी जो q basic क्या, यहां जो extension होती है, प्रोडाम की, जो आपको यह साथ में देनी पड़ेगी, तो इसको save कर दीजी, now, अब इसको run करने के लिए देखिए, अगर आपको नहीं बता कैसे करेंगे, नीचे देखिए, status war में show कर रह आएगा, f6 से window आएगी, छोटे बड़ी होगी, f2 से subs होगा, f5 से, हम इसको run करेंगे, और f8 से step by step करेंगे, तो फलाल मुझे run करना है, run में गया, यहां start किया, तो यहां देखिए, सबसे पहले यहां पर मैंने बताया, question mark show करेगा, name of the student, जो मैंने साथ में column दिया था, त जब मैंने enter किया, तो यहां पर देखिए, student के जो नाम backend में save हुए थे, पहले तो marks उसके, पहले name उसका आगया, और दूसरे जो marks backend में save हुए थे, वो यहां पर display होगे, enter किया, अब roll number भी आप show करना चाते हैं, आप roll number भूल गए, आप बाद में भी add कर सकते हैं, तो यहां आपर मैं roll number अब देखिए, roll number जो है, वो student के किसमे है, जो हमारे integer value, that one is numeric values में, roll number of the student, simple आप roll number भी लिख सकते हैं, name of the, roll number of the student, then this one, colon, then this one, यह लगाना जुरूरी नहीं है, ना भी लगाएं तो भी चले है, inverted codes को close किया, बट semi colon, और roll number के लिए हम आर रक लेते हैं, यह तो दिखिए, आपर मैंने इसकी entry करवा दी, now I want to print that value, जो मैंने roll number के एंटर करनी तो उसके लिए printf statement का use करना पड़ेगा, print का, so मैंने यह यह प्रिंट लिखा, यहां लिखा roll number, then colon, this one, और roll number के लिए मैंने r use किया था, alt tab से file में जाएंगे, पहले इसको save करेंगे, अब run करने के लिए आपको मैंने बताया, कि आप run में जाएंगे, run में जाकर start करेंगे, now see, student का नाम दिया मैंने अरुन, student का जो roll number है, वो मैंने दिया 101, enter किया, student के marks मैंने किये, 460, now see, जब मैं enter का रहा हूँ, यह सारी detail देखी, यहां पर show हो रही है, सबसे पहले student का नाम, then roll number, then उसके marks, यह देखी यहां पर, so, यहां पर जो हमने input statement किया, इसकी help से आपके सामने show हो गया, कि यह values को show करता है, back end में, उसको enter करके, यह store करता है, और जो print है, सिर्फ उसको display करता है, एक पर फिर से run करते है, run, start, यह दिखिए, input statement यहां चली, उसने यहां मांगा, name of the student, so, मैंने यहां इस पर नाम दे दिया, वरुन, उसका roll number क्या था, 113, एंटर किया, उसके marks कितने थे, 490, तो यह दिखिए, यह तो input statement यह जो statement थी, उसने हम से input ली, now, अब print statement क्या करेगा, उसको display करेगा, देखिए, जब मैं यहां से enter की press कर रहा हूँ, तब यह print statement execute होई, और उसने सारी जो details अमने enter करवाई, वो सारी यहां पर उसने display कर दी, यह प्रोग्राम है, इसका जो link है, प्रोग्राम का वीडियो के description में दे दूँगा, वहाँ से अब इसको copy paste करके भी execute कर सकते हैं, otherwise आप खुद भी type कर सकते हैं, so friends यह process करके देखिए, if you face any problem comment box में क्वेंट कीजिए, और साथ के साथ हमारे चैनल को like subscribe, और अपने फ्रेंगे शेयर करना मद फूलिए, one more thing, अब देखिए, आपने इससे बाहर आना है, अब यहाँ पर देखिए, normally क्या होता है, यहाँ होता है, एक close button लेकिए, यहाँ पर close button नहीं है, तो उसके लिए फाइल में जाएंगे, यहाँ से directly exit कर देंगे, अब यहाँ पर भी देखिए, full screen आ रहा है, close का button नहीं आ रहा है, यहाँ से exit कैसे करेंगे, यहाँ पर आप कर देंगे, exit, then enter, यह देखिए, मैंने जब exit करके enter किया, comment extra पर jump कर गया, so यह सारी process को करने में, अगर आप कोई भी problem face करें, आप में comment box में comment करके बता देते हैं, so thank you friends for watching our video,